हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेनू और आज आपका गोकुल किचन में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, मैं आज।
फ्रेंड्स, आज गोकुल किचन में बनने वाली है 20 मिनट में मटर पनीर की बहुत ही लजीज सब्ज़ी और जो आप पुलाव देख रहे हैं, एकदम दाना अलग है खिला खिला चावल या पुलाव कह सकते हैं, ऐसी बनेगी। अगर आपके घर मेहमान आ जाए अचानक से और फटाफट से अगर आपको बनाना हो तो आप ऐसे सब्ज़ी बनाकर देखिए, बहुत ही शानदार बनती है। उसके लिए मैंने लिया है तीन मीडियम साइज़ के प्याज और थोड़े से लहसुन और चार मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, दो हरी मिर्च और अदरक लिया है एक इंच। और सबको मैंने अच्छे से कट कर लिया है और इसे मैं बारीक पीसने वाली हूँ। मेरा जार छोटा है इसलिए मैं दो बार इसे ग्राइंड कर रही हूँ, दो बार पीसूँगी। अगर आपके पास बड़ा जार है तो आप दो सबको एक साथ ही मिला के अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, एकदम बारीक पीस लीजिए। और ये देखिए मैंने अच्छे से कर लिया है और इसके बाद मैं डाल दूँगी कुछ मसाले। ये तो मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच लिया मैंने जीरा पाउडर और एक चम्मच लिया मैंने धनिया पाउडर और एक चम्मच लिया है गरम मसाला और थोड़ा सा लिया है हल्दी। नमक मैं बाद में ऐड करूँगी और इन सबको डालकर मैं अच्छे से कर लूँगी मिक्स और इसमें और भी कुछ मसाले ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हमने एक पैन लिया, उसमें डाल दिया ऑयल और थोड़ी सी तेज, दो तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा और दो इलायची, हरी वाली और एक बड़ी वाली इलायची, काली वाली, थोड़े से लौंग और जीरा डालकर मैं इसे अच्छे से भून लूँगी। और थोड़ी सी जब अच्छे से खुशबू आने लगे तो मैं इसमें डाल दूँगी मसाले जो हमने पीस कर रखे हुए हैं, प्याज, टमाटर और जो मसाले ऐड किए थे वो। और इन सारे मसालों को डालकर हमें अच्छे से भून लेना है, अच्छे से फ्राई कर लेना है। और पाँच से सात मिनट लगेंगे, बहुत अच्छे से भुन जाएगा मसाला। और जब तेल छोड़ने लगे मसाला तो समझ जाइए कि ये पूरी तरह से अच्छे से पक गया है मसाला। जब तक मसाला पक रहा है तब तक हम बना लेते हैं चावल। उसके लिए मैंने लिया है एक कप चावल। और उसमें डाल दूँगी मैं घी। चावल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है दो तीन बार और ये देखिए एक से डेढ़ चम्मच मैंने घी लिया है और इसमें लौंग और दो है हरी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च और जीरा और थोड़े से मैंने लिया है सात से आठ काजू। अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। मैं पानी डेढ़ कप डाल रही हूँ, एक कप चावल लिया मैंने और डेढ़ कप मैंने पानी लिया है और इसे डालकर और मैं डाल दूँगी मटर थोड़े से। और उसके बाद मैं ढककर और एक सीटी होने तक पका लूँगी और जब तक मसाले भी हमारे तैयार हो गए, देखिए मैंने इसमें डाल दिया मटर। ये फ्रोज़न मटर मैंने लिया है, फिर भी मैं मसालों के साथ मैं अच्छे से भून लूँगी। फ्रोज़न वाले फटाफट से पक जाते हैं। और ये देखिए मसाला लगभग तैयार हो गया, मैंने स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिया है और इसमें मैं डाल दूँगी पनीर। पनीर को मैंने फ्राई नहीं किया है क्योंकि ज़्यादा फ्राई करने के बाद वो थोड़ी सी चूई हो जाती है और मुझे बिल्कुल सॉफ्ट पनीर चाहिए। और मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी और पानी डालकर मैं अच्छे से इसे मिला लूँगी। अगर आप चाहें थिक बनाना तो ऐसे ही बनाकर तैयार कर सकते हैं आप पराठे के साथ, नान के साथ ऐसे खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। पर मैं इसे चावल के साथ बना रही हूँ, पुलाव के साथ, इसलिए मैं थोड़ा सा ग्रेवी कर रही हूँ इसमें। और मैं इसे ढककर पका लूँगी। और फ्रेंड्स, जितना आपको पानी चाहिए आप उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये देखिए तीन से चार मिनट मैंने अच्छे से पकाया और बहुत अच्छे से तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ऐसी ईजी, यूनिक और इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए। और ये देखिए तैयार हो गई है आपकी बहुत ही शानदार और लजीब लजीज ढाबे स्टाइल मटर पनीर की सब्ज़ी। लग रही है ना यम्मी, देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। और हमें कोई भी अलग से स्पेशल मसाला यूज़ नहीं किया, जो नॉर्मल सब्ज़ी में हम डालते हैं वही मसाले हैं, पर ऐसे बना कर देखिए टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट आएगा और बहुत ही यम्मी लगेगा। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। और ये देखिए चावल भी मैंने एक सीटी लगा लिया है और ये देखिए अच्छे से चावल पक गया है। और जब भी आप पुलाव बनाइए, अगर आप कुकर में बनाते हैं तो थोड़ा सा तुरंत खोलने के बाद साइड से इसे एक बार ऐसे कर लीजिए ताकि दाना चिपके नहीं और अच्छे से खिला खिला बनकर तैयार हो। फ्रेंड्स, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। मैंने इंस्टाग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। और ये देखिए कितनी लजीज शानदार यम्मी सब्ज़ी बनकर मटर पनीर की तैयार हुई है, बिल्कुल ढाबे स्टाइल। तो आप ऐसे ज़रूर तैयार कीजिए और 20 मिनट में बनाइए बहुत ही शानदार पुलाव और मटर पनीर की सब्ज़ी, और मेहमान भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे, ऐसी सब्ज़ी बनी है। तो आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये सब्ज़ी बनाने का तरीका कैसा लगा। फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी वे में बन जाता है और, और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप पुलाव के साथ ही नहीं, आप इसे पूड़ी के साथ खाकर देखिए, पराठे के साथ खाकर देखिए, आप कहेंगे क्या सब्ज़ी है, बहुत ही शानदार बनी है सब्ज़ी। और ये देखिए, आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सब्ज़ी कितनी डिलीशियस बनी होगी। और ये देखिए, मैं थोड़ी सी इसे खाकर इसका टेस्ट बता देती हूँ कि कैसा बना है ये। और पनीर बहुत ही सॉफ्ट बनी है और मेरे बच्चे बहुत ही खुश हो गए थे, बहुत ही खुश हो रहे थे, मम्मी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो ये देखिए मैंने इसे खा लिया और सच में अमेजिंग है। तो ऐसे ईजी यूनिक और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए देखते रहिए Gokul kitchen. Thanks for watching, bye bye, thank you.